नमश्कार दोस्तों इंफ्राटोस के बहुती फ्रेश से एपिसोड में आपका स्वगत है तो चलिए शुरू करते हैं आज की दोस्तों आपसे पहली अपडेडिकल करा रही है हमारी रेलवेस को लेगर जहांपर सो हमारी रेलवेस का जो फ्रेट है उसको इंक्रीज होते हैं हमारी रेलवेस के दोरा डिसाइड किया गया है कि आप वो 90,000 और वेगर को परक्यूर करने वाले हैं जिनको परक्यूर करने के लिए टेंडर भी फ्लोट कर दिये गये हैं दोस्तों जैसा कि आप जानते कि हमारे देश में जो रेलवेस के डेडिकेटेड फ्रेड कोई दोर हैं वो अब operational होने लगे हैं तो इसी की चलते भी पिछले को समय में देखा गया है कि रेलवेस का जो फ्रेड शेयर है वो काफी तेजिस निक्रीज होता जा रहा है और इसी में रिजन के चलते रेलवेस के दवरा जो मेगा टेंड रही फ्लोट किया गया है और ऐसा पहली ब 42,000 कोल के लिए 40,000 सीमेंट के लिए और अगले तीन सालों के अंदर अंदर इन सब को पर्कियोर कर लिया जाएगा ऐसा हमारी रेलवेस के दवरा कहा गया है अगली दोस्तों बडेन इकल करा रही है हमारे देश की एक न्यू गवर्मेंट अजेंसी को लेकर जहां पर तो सो National Land Monetization Corporation इसको हमारी Central Government के दवार हमारे देश में इसले सेटप किया जा रहा है तांकि हमारे देश में Central Public Center Enterprises और साथ-साथ में जो दूसरी Government Agencies है और उनकी जो Building and Assets है और साथ-साथ जो Surplus Land है उनको monetize करके वहां से Incremental Revenue को जनरेट किया जाए तांकि फिर उसको हमारे देश की Development Activities है वहां पर यूज की जा सके और क्योंकि अब यह Approve हो चुकी है तो Initially इसकी जो Authorized Share Capital होगी वो 5,000 क्रोपीस की होगी तिक की Paid Up Capital 150 क्रोट की होगी और इसके थूर हमारी Government को उमीद है कि आने वाले समय में हमारे देश में जो Government and उनके जैंसी से लिए जो Land है और उनका जो दिया गया है और इस बार हमारे देश में साथ Companies को वंदे भारत की Manufacturing के Tender दिये गए है तो दोस्तों ये तो आपको बताने की जुरूत नहीं है कि हमारे देश में अगले तीन सालों के अंतर अंदर कितनी वंदे भारत ट्रेंस आएंगी खैर वैसे में आपको बता जाता हू उन्हें वंदे भारत ट्रेंस के लिए जो Electric Propulsion System है और वो बनाने के लिए 26 उनिट्स का ओडर मिल गया है बॉंबाडियर को 16, साइमन्स को 9 और भारत हैवी इलेक्टिकल सिलेंबिट को 4 इसके अलावा सैनी, टीटागड वेगन्स और सीजल इन तीनों को एक एक वेगन के लि जर्मन Automotive Manufacturing Company, OD को लेकर जहांपर लिए इंडिया में प्रोडक्स की डिमांड को देखते हुए, उन्होंने मुंबाई में उनका एक न्यू प्री यह और लगजरी कार शोरूम सैट अप कर दिया है, जो कि मुंबाई वेस्ट में बन कर तयार हुआ है, तो सो पिछले को समय म इनका एक न्यू शोरूम सैट अप किया था, और जैसा कि मैंने बन गताया कि ग्रोध इनका काफी तेज हो रहा है, तो इसकी चल दिन्होंने मुंबाई वेस्ट में भी एक न्यू ओपन कर दिया है, ज्योंकि 2,000 स्वेरी फिट के एरिया में फैला है, और अभी ऐसा कहा गय है कि इसी तरह के और भी सेंटर मुंबाई के अलग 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 एरियस में सैट अप किये जाने है, आगली दोस्तों अप्डेनिकल करा रही है, वर्ल्ट हेल्थ और ग्राइजिशन से लिटर, जहां पर दोस्तों हमारी सेंट्र गूर्मन के दवरा, डवली वाचो के जो इं इंडिस्ट्य ऑफ आयूस के अंडर में सैट अप किया जाएगा, और इसके बैइफिट्स यह होंगे कि हमारे देश का जो आयूस सिस्टम है, वो ग्लोबली काफी जाए स्टों होगा, साथ साथ हमारे देश के जो आयूस सिस्टम है, उसकी सेफटी, क्वालिटी, यह सब च लिखते हैं कि कब तक इस जो सेंटर है बनागर कंप्लीट किया जाता है, अगली दोस्तों अब डेनी गलकर आ रही है, हमारी मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांस्पोर्ट अंड हाइवेस को लेकर, जहां पर दोसों हर्याना एंड एलसान, इन दोनों स्टेड्स के बीच में, जो ट्रांस्पोरिशन कनेक्टिवडेस को भैतर बनाते हुए, हमारी मिनिस्ट्र अफ रोट रांस्पोर्ट अंड हाइवेस, मिस्टर नितिन गटकर दी के दवरा, इन दोनों स्टेड में टोटल, 19 प्रोजर्ट से लौंच कर दिये गया है, जो कि स्पैसिपिकली नैसर डियूस करने के लिए एक यूटर्न का कंस्ट्रक्शन किया गया है, जो कि आप कह सकते हैं कि इस स्टेच पर एक काफी मचनेट थिंग थी, इसके अलाबा दिल्ली जैपूर हाइवे पर बहुत सारे फ्लाइवेस लाँच किये गये हैं, और कहा ऐसा गया है कि जो सभी के सार करनेंगे वहाँ पर टूरिजम, एगरिकल्चर, इंडर्स्ट्री, ट्रेड, इन सभी चीजों को बूस्ट प्रवाइड करवाएंगे, बढ़ते हैं दोस्तों के लिए अपडेट की तरफ जो निकल कर आ रही है हिमाचर प्रदेश स्टेट में बनने वाली एक न्यू टनल से रख दिया गया है, तो सो यह टनल होगी, इसका नाम धली टनल होगा, जो कि आराउंड 147 मीटर लोंग होगी, और इस टनल में जैसा मैं आपको बताया कि दो लेंज का कंस्क्रिक्शन किया जाना है, जिसमें से एक लिन एक डिरेक्शन के लिए होगी, और दूसरी दूसरी प्रुजड के अंतरगत कैथली घार से धली शेक्शन का जो फोर देनी का काम हो किया जाना है, ताकि इनके बीच में वो ट्राफिक कंजेशन इसको रेडियूस किया जा सके, क्योंकि दोनों प्लेस के बीच में 1852 की बनी एक टनल अभी मौजूद है, जो कि आज के स्टेंड इफेक्टिवली मैनेज करने में भी हेलफुल होगी, अगली 200 अपडेनिकल करा रही है हमारी नेशनल कैपिटल दिल्ली से, जहाँ पर दिल्ली के ट्रांसपर्शन सिस्टम को ग्रीन पूश परवाड़ करवाते हुए, डिटी सी के दवरा दिल्ली में 100 और CNG बसस को स्टार कर जाए गया है, साथ साथ एक इलेक्टि बसस भी स्टार की गई है, तो सबसे सों CNG बसस हैं, यह सभी की सभी low floor AC CNG बसस हैं, जिनको दिल्ली क्लस्टर स्कीम के अंतरगत यहाँ पर लाया गया है, और इन CNG बसस में जो basic facilities होती हैं, वो तो ही है, साथ साथ पैनिक बटन्स, CCTV cameras, real time tracking, GPS, इस तरह की जो advanced systems हैं, उनको भी लाया गया है, और वहीं बात कर एक इलेक्टि बसस के बारे में, तो दोसको जो इलेक्टि बसस स्टार की गई है, यह एक तरह का prototype है, जो कि इंदरप्रेस डेपो से स्टार की गई है, इसी के performance को चेक करते हुए, यह देखा जाए कि DTC के लिए कौन सी इलेक्टि बसस को पर की ओर किया जाए, वैसे कहा ऐसा गया है कि April तक दिल्ली में DTC के लिए 300 और यी बसस को पहुंचा दिया जाएगा, जबकि जो new CNG बसस है, यह regular basis पर दिल्ली पे पहुंचती रहेंगी, आज की दोस्तो लास्ट अपडे निकल करा गए हैं, जिसकी announcement गुजरा स्टेड के finance ministry के द्वारा की गई है, तो जो तापी river front project है, इसका काम काफी आगे पहुंच चुका है, गुई as of now इस river front project के development के लिए गुजार government के द्वारा इस river के river banks के ऊपर 54 hectares of land को भी प्रूफ कर दिया गया है, साथ साल project के development के लिए जो special purpose vehicle है, उसका भी formation हो चुका है, और क्यों कि अब इसके लिए funds भी allocate हो गए है, तो अभी हमें इस project के development के लिए कोई huddle सामने देखने को नहीं मिल रही है, और currently कहा ऐसा गया है कि इस project के लिए जो remaining amount है, वो as a loan world bank से sanction करवाई जाएगी, जो कि around 1500 क्रूट पीस के आसपास है, और करना चाते हैं, तो रिशिफ्य में दिएगर link पर क्लिक करके submit कर सकते हैं, और अगर आज की वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को like करें, चैनल को subscribe करें, धन्याब आपका वीडियो को देखने के लिए